हेलो स्टूडेंट्स, हम अपने चैप्टर सेवन में जो flower के पार्ट्स थे उसके बारे में पढ़ रहे थे। हमने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया था, लेकिन थोड़ा बहुत जो बुक का पोर्शन बचा था उसको आज कंप्लीट कर लेते हैं। तो हमने देखा कि मेनली जो पार्ट्स हैं flower के वो हैं फोर। इसमें फर्स्ट हैं सेपल, सेकंड है पेटल, थर्ड है हमारे पास स्टेमन और फोर्थ है हमारे पास पिस्टल। ये है जैसे स्टेमन पार्ट, इसमें जो ऊपर वाला पार्ट है ये आ जाएगा हमारे पास एंथर, और जो नीचे वाला पार्ट है ये आ जाएगा हमारे पास पिस्टिल। और जो दूसरा है हमारे पास part that is female part, उसमें है तीन प्लांट्स। जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है वो है स्टिग्मा, जो साइड में नीचे को पार्ट जाएगा वो है स्टाइल, और जो स्वोलन पार्ट है एट the bottom उसको हम कहेंगे ओवरी। तो ये था पिस्टिल का स्ट्रक्चर। The inner most part जो है flower का that is pistil. If you can not see completely remove the remaining parts, जो हमने रिमूव करके देखा भी था कि पिस्टिल है स्टेमन है वो कैसे दिखते हैं, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास activity 11। Let us study the structure of ovary of a flower के। अब हम जो ओवरी है, पिस्टिल के तीन पार्ट्स हमने पढ़े, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। तो अब हम जो ओवरी है उसके अंदर क्या प्रेजेंट है उसके बारे में हम देखेंगे। It is the lower most and swollen part of the pistil. Pistil का जो लोअर मोस्ट सबसे नीचे वाला और जो सबसे स्वोलन पार्ट है उसको हम कहते हैं ovary. We will cut this part to study how it looks inside. कि हम उस पार्ट को कट करेंगे ये देखने के लिए कि उसके अंदर क्या प्रेजेंट है जिसकी वजह से वो स्वोलन है। Look at figure 7.25 A and B carefully to understand how to cut the flower. जैसे कि ए में इसको लेंथ वाइज काटा गया है और बी में इसको ट्रांसवर्सली जो है वो काटा गया है। तो फिर हमें जो है वो ओवरी के अंदर क्या प्रेजेंट है वो दिखेंगे। जैसे कि ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो ओवरी के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, ओव्यूल्स, और इस तरह के हमें दिखेंगे। अगर हम ट्रांसवर्सली इसको काटेंगे तो ये ओव्यूल्स ऐसा अरेंजमेंट नजर आएगा, और अगर हम लेंथ वाइज काटते हैं, लॉन्गिट्यूडनली काटते हैं, तो आपको इस तरह के ओव्यूल्स जो है वो प्रेजेंट आएँगे, और ये आपको सभी फ्लावर्स में नजर आएँगे। जैसे कि जो कंप्लीट flower हैं, कंप्लीट और इनकम्प्लीट flower के बारे में आपको पहले बताया था। कंप्लीट flower वो फ्लावर्स होते हैं जिसमें चारों part, sepal, petal, stamen, pistil, चारों प्रेजेंट हो, वो होंगे हमारे कंप्लीट flower, जैसे कि चाइना रोज था। और दूसरे आते हैं हमारे पास इनकम्प्लीट, जिसमें एक या दो पार्ट हो सकता है कि मिस हो, हो सकता है उसमें Male पार्ट हो, फीमेल ना हो, या अगर फीमेल होगा तो Male नहीं होगा, तो वो आते हैं हमारे पास इनकम्प्लीट flower.
Take two ovaries from two different flower, cut them in two different ways, transversely and longitudinally. To prevent them for drying, put a drop of water on each of the two pieces of the ovary you have cut. के जो ओवरी वाला पोर्शन है वो ड्राई ना हो तो इसके लिए आपने क्या करना है, उस पर एक एक पानी की जो ड्रॉप है वो डालते रहना है। Observe the inner part of the ovary using a lens. एक लेंस लेके आपने क्या करना है, जो इनर पार्ट है ओवरी का उसके अंदर क्या है, ओव्यूल्स है, उनको ध्यान से ऑब्जर्व करना है। Do you see some bead like structure structure inside the ovary. जो आपको छोटे छोटे दानों की तरह स्ट्रक्चर्स दिखेंगे उनको हम क्या कहेंगे, ओव्यूल्स। ये हैं आपके पास ओव्यूल्स, ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन, ये transversely section. Draw the draw and label the inner part of the ovary in your notebook. आपने ड्रॉ करना है कि ओव्यूल्स जो है वो कैसे दिख रहे हैं जब आपने सेक्शन कट किया। On your field trip try to find out the names of as many flowers as you can by asking the gardener. लिखा है कि आप किसी फील्ड ट्रिप पे जाके जो है वो डिफरेंट फ्लावर्स के बारे में जान सकते हैं कि वो कैसे दिखते हैं, उनके पार्ट्स कैसे हैं, वो कंप्लीट हैं, इनकम्प्लीट हैं। सेक्शन कट करके आप उसके पूरे स्ट्रक्चर के गो थ्रू हो सकते हैं। Remember not to pluck more flower than you need. लेकिन जितने फ्लावर्स आपको चाहिए उतने ही आपने तोड़ने हैं, ऐसे आपने जो फ्लावर हैं उनको प्लक नहीं करना है। Based on the table which you have filled answer the following question. जो टेबल हमने पीछे देखा था कि कितने सेपल्स हैं, पेटल्स हैं, स्टेमन्स ज्वाइंटेड हैं, सेपरेट हैं, उसकी जो पिस्टल है वो कैसी है, वो आपने फिर टेबल जो है वो फिल करना है। Do all the flowers have sepal, petal, stamen and pistil? क्या सभी फ्लावर्स के चारों पार्ट्स प्रेजेंट हैं? Are there flowers they do not have any of these? या कोई ऐसे फ्लावर हैं कि उनमें एक भी पार्ट जो है वो प्रेजेंट नहीं है। Are there flower are there flower which have parts other than these? या ऐसे कोई फ्लावर्स हैं जिसमें इन चारों पार्ट्स के अलावा कोई और पार्ट्स जो हैं वो प्रेजेंट हैं। Did you find any flowers which have sepal and petal that look similar? कि आपके पास ऐसा कोई फ्लावर है जिसमें सेपल और जो पेटल है वो एक जैसे दिखते थे। तो हमने पोमग्रेनेट का एग्जाम्पल किया था, उसमें सेपल और पेटल जो थे वो एक ही कलर के थे। Did you find any flower in which the number of sepal is different from number of petals? तो मैंने आपको बताया था कि मोस्टली जो सेपल्स और पेटल्स का जो नंबर है वो सेम रहेगा। सेपल फाइव है तो पेटल भी फाइव होंगे। लेकिन क्या जब आप फील्ड ट्रिप पे जाओगे तो आपको ऐसा कोई flower मिला जिसमें सेपल और जो पेटल का नंबर था वो अलग अलग था? Do you know now agree that the structures of flower is not always the same? तो अब आपको पता लग गया है कि जो स्ट्रक्चर्स है flower का ये हमेशा एक जैसा नहीं होता। The number of sepal, petal, stamens and pistil may also be different.
ये जो चारों पार्ट्स हैं, इनके जो नंबर हैं वो अलग अलग हो सकते हैं अलग अलग फ्लावर्स में। Sometime some of these part may even be absent कई बार ये पार्ट्स जो है वो एबसेंट भी हो सकते हैं। We have studied some features and functions of leaf stems and root हमने जैसे कि जो पार्ट थे प्लांट के, जैसे लीफ है स्टेम है रूट है, उसके फ़ंक्शंस के बारे में पढ़ा। We study the structure of different flower हमने डिफरेंट flower के स्ट्रक्चर्स के बारे में पढ़ा। We will learn about the functions of flowers in higher classes हम हायर क्लासेस में अपने जो क्या है फ्लावर्स हैं उसके फ़ंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे। We will also learn about fruits in higher classes और हायर क्लासेस में हम फ्रूट्स के भी बारे में पढ़ेंगे क्योंकि हमने मेनली फाइव पार्ट्स पढ़े थे प्लांट के लीफ स्टेम रूट flower और फ्रूट तो तीन तो हमने पूरे कर लिए, चाहे वो स्टेम है लीफ है या रूट है। लेकिन flower का सिर्फ़ हमने पार्ट ही किया। तो इसके बाद इसके फ़ंक्शंस आते हैं और जो लास्ट पार्ट हमारे पास है वो है फ्रूट तो ये आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे। तो इसी के साथ जो आपका चैप्टर है ये खत्म होता है और अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम अपना chapter eight that is body movement जो है वो स्टार्ट करेंगे। Thank you.